मैं उसी स्थान पर मौजूद हूँ जहाँ पर होली के मात्र एक दिन पहले छः वर्ष से कम उम्र, बताया जाता है कि पाँच वर्ष के लगभग उम्र की बच्ची के साथ एक व्यक्ति, इंसान ने, इंसान भी नहीं भी कहेंगे हम, एक हैवान ने दुष्कर्म करने का काम किया और इसी को लेकर के तमाम तरह के संगठन, सामाजिक कार्यकर्ता सांत्वना देने के लिए और उस व्यक्ति को बजावते सजा देने के लिए दरवाजे पर आए हुए हैं। सर, क्या नाम है आपका?
ब्रजमोहन सिंह, जिला सचिव, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी।
इस गांव में, इस घर में महज पाँच वर्ष से कम उम्र की बच्ची के साथ दुष्कर्म किया जाता है और आज के समय में ऐसे हालात में ऐसी घटना कितने निंदनीय है।
ये तो घोर निंदनीय है और वो भी एक बच्ची के साथ, पाँच साल की बच्ची के साथ पैंतालीस साल का उम्र का व्यक्ति जो शादीशुदा है, बाल बच्चे वाला है, ये घोर मानवता का शर्मसार करने वाला एक घटना है और इसको जितनी कड़ी सज़ा दी जाए वो कम है। हम लोगों से मांग है, प्रशासन से और दल न्याय से मांग है कि इसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिले ताकि उसको देख कर लोग और भी इस तरह करना करने के लिए अपना को बंध कर बना कर रखें।
जब हमें यहाँ पर आए तो हमें पता चला कि बच्चियाँ जो इसका घटना हुआ है उसके पिता और माता दोनों विकलांग हैं और महज मजदूरी करके किसी भी तरह से अपना जीवन यापन करते हैं। जो इस घर को देख रहे होंगे यही उनका घर है, तो कितना प्रभाव पड़ेगा उनके जनजीवन पर भी, चूँकि भुखमरी की भी स्थिति अब तो आएगी। अब
निश्चित तौर से जब विकलांग है, किस तरह से अपना रोजी चलाते हैं, उनकी दादी यहाँ बैठी हुई है और दादी लगती हैं, आप दादी लग बैठी हुई हैं और इस तरह से जो उनका जो सामाजिक जीवन है, सहानुभूति के रूप में तो बहुत सारे हम लोग आएंगे जाएंगे, लेकिन इनके आर्थिक रूप से जो स्थितियाँ पैदा हो गई है कि समाज के अंदर में कुछ लोग ऐसे भी है जो गलत तरीके से देखेंगे, तो समाज में तो इनका मानहानि का हुआ ही है। और इसको लेने के लिए हम तमाम समाज सामाजिक कार्यकर्ता और कम्युनिस्ट पॉलिटिकल पार्टियां जो है हमको इन मदद के लिए जहाँ तक भी मदद हो सकता है इनके स्पीडी ट्रायल कर के ऐसे लोगों को सज़ा दिलाने का काम करेगी।
हुई है। एक और साथी हैं सर, तमाम आप लोग लड़ाई लड़ते हैं गरीब मजदूर किसान की, और आज भी ऐसे गरीब तबके के लोगों का ये मुंह देखना पड़ रहा है कि महज पाँच साल के बच्चे के साथ कृत्य की घटना होती है, कितना निंदा करते हैं इसकी आप?
देखिए, यह जो है इसको इसको इसके बारे में जो है कहने का कोई शब्द ही नहीं। और आप ही समझिए, छोटी छोटी बच्ची के साथ में इस तरह के लोग जो हैं इस समाज को जो है बिगाड़ने का काम कर रहे हैं, गलत जो है संदेश देने का काम कर रहे हैं। हमारे जिला मंत्री ने बोला, ठीक, हम प्रशासन से मांग करते हैं कि उनको जो है उस व्यक्ति को जो है कड़ी से कड़ी सजाए दी जाए और जो है ताकि कि आइंदे जो है कोई भी व्यक्ति जो है इस तरह की घटना पे जो है इस तरह की काम करने पर जो है सौ बार सोचे। आप देख रहे हैं आज जो है हम फगुआ, फागुन जो है, फगुआ जो है कल हुआ। हम तो हम लोग तो कभी कभी सोचते हैं देश के अंदर जो है इतनी धार्मिकता पैदा हो गई। ये आसाराम, ये मुरारी बापू, सुधांशु महाराज, बड़े बड़े मौलवी, बड़े बड़े जो है पंडित जी जो है ज्ञान प्रवचन दे रहे हैं, और ये जो है छोटी छोटी पाँच पाँच साल छः छः साल लड़कियों के साथ बलात्कार हो रहा है, ये क्या हो रहा है?
यानी कि धर्म का जो है मनोबल बढ़ा, आगे बढ़ा, लेकिन इंसान की मनोवृत्ति नहीं बढ़ी।
देखिए, हम वही कह रहे हैं कि ये ज्यों जो बढ़ता जा रहा है त्यों त्यों जो है बलात्कार की घटनाएं बढ़ती जा रही है। तो ये जो है धर्म से नहीं होगा।
क्या
हम लोग मांग करते हैं कि उनको जो है कड़ी से कड़ी सजा हो, और जो है आगे जो है आइंदे जो है कोई भी व्यक्ति जो है इस घट ऐसी घटना करने पर जो है सौ बार सोचे।
क्या नाम हुआ आपका?
धर्मेंद्र कुमार सिंह, सीपीआई, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, अकोढ़ी गोला।
तमाम जितने भी यहाँ के लोग हैं, जनप्रतिनिधि हैं, मांग कर रहे हैं कि जो भी घटना में संलिप्त है, जिसकी गिरफ्तारी हुई है, फांसी की सजा हो। और हमारे साथ पंचायत के मुखिया हैं, कहते हैं कि जो सर का, पंचायत के जो सर होता है, मुखिया जी होता है, उन्हीं के पास पर हो, बंधा होता है। मुखिया जी, क्या नाम हुआ आपका?
राजू कुमार सिंह, हम मुखिया प्रतिनिधि हुए ग्राम पंचायत बराव का।
कितनी शर्मसार हुई है आपकी पंचायत ऐसी घटना से?
सर, शब्दों से इसको तो बयां ही नहीं किया जा सकता है, मानवता को बिल्कुल शर्मसार करने वाली बात है। और जो सर ने बोला, बिल्कुल स्पीड ट्रायल करके जल्द से जल्द उनको सज़ा होना चाहिए कि समाज में मैसेज आए कि इसको कृत्य का यही स्थान है, यही इसी जोग आप हैं, तभी ये जो है कृति बिल्कुल तो नहीं मिट पाएगा, लेकिन ये तो कम से कम समाज में डर जाएगा कि नहीं, गलत करने का नतीजा गलत होता है। बिल्कुल स्पीड ट्रायल होना चाहिए और उनको जल्द से जल्द सज़ा होना।
घट
जिनकी गिरफ्तारी हुई है उनको हम पहचानते हैं।
पागल नहीं ना है?
नहीं नहीं, पागल तो नहीं है, मानसिक रूप से पागल तो हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन जो काम किए हैं वो तो पागलपन वाला ही है, लेकिन वैसे तो मानसिक रूप से पागल वो व्यक्ति नहीं है।
मुखिया जी ने घोर निंदा किया इस चीज़ का और पंचायत तो सही में शर्मसार हुई है। एक सर सवाल मेरा हटके है, जो वस्तु स्थिति इस परिवार को देख रहे हैं, नजरिया तो सबका एक ही है, इस प, इस परिवार के पक्ष में सबको आया है, स्थिति खराब है, अपने स्तर से क्या सहयोग है या इंदिरा आवास या क्या आपके मन में कुछ चल रहा है कि हाँ,
जी जी। देखिए, सही आएगा, पूरा कोशिश रहेगा पंचायत की तरफ से कि इनको आवास आवंटित हो। ये जो देने जोग हैं।
और कुछ आर्थिक स्थिति भी मुखिया जी इनके बहुत खराब है, कुछ मदद वगैरह हम विचार।
चलिए, हम अपने तरफ से पाँच हज़ार रुपया इनके लिए मदद का घोषणा करते हैं। हम।
चलिए, कहते हैं कि तिनका तिनका जो जुगाड़ करके चिड़िया अपना घोंसला बना लेती है और उस पर बारिश और तूफान के जो मार झेलती है उसके बाद भी उसका घोंसला बरकरार रहता है। और मुखिया जी ने कहा जितना बन पड़े पाँच हज़ार दस हज़ार की मदद करेंगे।
हमारा अरविंद कुशवाहा नाम पड़ेगा।
कितना घिनौना काम किया है इस इंसान ने, महज पाँच वर्ष की बच्ची के साथ, लगभग कम उम्र के बच्ची के साथ ऐसा घिनौना काम किया।
यह जो घटना हुआ है हमारे पंचायत का ही घटना है। इसी पंचायत के हम भी निवासी हैं और मेरे पिताजी पैक्स अध्यक्ष के प्रतिनिधित्व करते हैं। हम लोग भी सामाजिक कार्य में रुचि रखते हैं। इस गांव से कोई हमारा माने घनिष्ठता संबंध है।
लेकिन जो घटना हुआ है बच्ची के साथ, वो तो मैंने सुनने के बाद तो मैंने हर कोई का दिल पिघल जा रहा है कि गलत हुआ है, इसमें तो किंतु परंतु नहीं है।
क्या नाम है
मेरा नाम सुदर्शन सिंह पड़ता है सीपीआई अंचल सेक्रेटरी राजपुर।
ये आप ही के क्षेत्र में पड़ता है।
हाँ मेरे ही क्षेत्र में पड़ता है।
तमाम तरह की लड़ाइयाँ आप लोग लाल झंडे के नीचे लड़ते हैं, जहाँ तक हमें पता है, गरीब गुरबों की लड़ाई। और एक बार फिर एक गरीब के घर में महज पाँच वर्ष की बच्ची के साथ दुष्कर्म हो जाता है।
ये तो घोर अन्याय है, एक तरह से कहा जाए, और ऐसे दुष्कर्मी को समाज में दोबारा पनपने के लिए मौका न दिया जाए। इसके लिए हमारे पार्टी स्तर से या जनप्रतिनिधियों से लड़ाई होनी चाहिए और इसको ट्रायल करके या कड़ी से कड़ी इस व्यक्ति को माने सज़ा मिलना चाहिए और ताकि समाज में मैसेज जाए कि इस तरह का दोबारा घटना न घटे। हम इस परिवार के प्रति मतलब आभार व्यक्त करते हैं और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी राजपुर अंचल के तरफ से इस परिवार को दो हज़ार रुपया हम लोग सहयोग राशि।
चलिए, बहुत अच्छी बात है, चूँकि लाल झंडा के नीचे लोग लड़ाई लड़ते हैं और सबको पता है लाल झंडा झंडा के नीचे चलता है और दो हज़ार देने का मतलब दो लाख के बराबर होता है। चूँकि लाल झंडा एक ऐसा पार्टी होता है जो गरीब गरीबों की लड़ाई होते हैं और उनका कोई फंड नहीं होता है।
प्रसाद।
आप पद क्या हुआ आपका?
हम विकास मित्र हैं, मेरे पत्नी पंचायत समिति सदस्य हैं।
आप ही के क्षेत्र में घटना हुआ है, दुष्कर्म का मामला है, क्या मांग करते हैं आप लोग?
हम लोग इनको सहयोग करेंगे और जो कहना है बहुत घटना बहुत ख़राब है, अब कहा नहीं जा सकता है।
पूरा पंचायत शर्मसार हुआ है आपका।
बहुत।
और हमारे साथ प्रमुख प्रतिनिधि भी आए हुए हैं, हम इनसे ही बात करेंगे। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम भरत कुमार तिवारी पड़ेगा।
आपके क्षेत्र में दुखदाई घटना हो गई, महज पाँच वर्ष से कम उम्र की बच्चियों के साथ दुष्कर्म की घटना हुई है।
चुप रहे चुप रहे
हाँ ये तो मैं कल शाम को ही जानकारी मिली थी और सब लोग थे, लेकिन बहुत ही ख़राब मतलब क्या बताएँ, समाज में एक बहुत ही नीच काम हुआ है और ऐसा नहीं हो जाएगा।
चुप रहे चुप रहे, रोने से कुछ ना हो। चुप रहे चुप रहे चुप रहे।
जो
ऐसा पता लगा कि गिरफ्तारी भी हो चुकी है और प्रशासन ने अपना काम कर दिया है, लेकिन फिर भी इस घर का जो बताया जाता है कि एक लड़का जो है, पुत्र है, लड़की का माता पिता जो है दोनों विकलांग है और किसी तरह से जीविकोपार्जन करते हैं। चलिए, प्रशासन को तो काम है गिरफ्तारी किया, आप लोग क्या मांगे हैं गिरफ्तारी के बाद? किसी कार्रवाई हो?
यही मांग है कि उसे बहुत कड़ कड़ सदा सज़ा हो, यहाँ तक कि फांसी मिले उसे जो ऐसा काम किया हो। हाँ।
कितना प्रखंड आपका कलंकित हुआ है? आप
बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा। और ये तो बहुत छोटे, छोटा काम है, बहुत मतलब क्या नीच काम इसको बोलेंगे, ठीक है ना। और ये मतलब समाज में तो बहुत ही घिनौना काम हुआ है। और हमारे प्रखंड, और हमारे प्रखंड का नाम भी एक तरह से पूरा ख़राब हो गया है, rajpur prakhand का।
अरे हाथ कटा जी बाबू बाबू एक थोड़ी हाथ कटा।
तो अब क्या बताया जाए।
खबर ही नहीं बनाते हैं, वास्तविकता भी दिखाते हैं और दिशा और दशा दोनों दिखाते हैं। दशा तो बदलेगी उस इंसान की जिसने ऐसे काम किया है, शायद फांसी भी कम पड़ जाए, और दिशा बदलेगी उस माता का जिसने कोख की पैदा किया था और इस गरीब झोपड़ी में रहती है। सभी जनप्रतिनिधियों ने आश्वासन दिया है कि हम मदद करेंगे और उसका दशा और दिशा दोनों बदलेंगे। ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे साथ बंद रहे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद।